Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. तो आज की video class 12th UP board वाले और maths वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज का जो टॉपिक है उच्चतम और निम्नतम, या फिर जिसको सबसे ज़्यादा आपने वर्ड सुना होगा उच्चिष्ट व निम्निष्ठ, ऐसा करके आठ से आठ से बारह नंबर के क्वेश्चंस, यानी कि एक दो क्वेश्चंस आते हैं, एक तो आठ नंबर में आ जाता है और एक चार नंबर में आ जाता है, तो ऐसे करके आठ से बारह नंबर पक्के हो जाएंगे। ठीक है, मैं आपको क्वेश्चंस बताऊंगा और कैसे करना है, किस तरीके से करना है वो बताऊंगा, आपके क्वेश्चन सॉल्व होते जाएंगे। और एक ऐसा क्वेश्चन भी देखेंगे जो लास्ट ईयर क्या हर साल आता है, तो आपको बस उसे अच्छे से कर लेना है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको दो रूल समझने हैं, क्या कि यदि एफ एक्स एक फंक्शन दे रखा होगा, या तो एफ एक्स दे रखा हो, एफ एक्स मान लो, या वाई बराबर मान लो, है ना, आपको पता है डिफरेंशिएशन हमने पढ़ रखा है, तो या तो वाई बराबर मानते हैं या एफ एक्स बराबर। तो यदि एफ एक्स उच्चिष्ट है, फंक्शन उच्चिष्ट कब होगा, जब उसका डबल डिफरेंशिएशन, क्या उसका डबल डिफरेंशिएशन क्या हो, जीरो से छोटा हो, यानी कि इस लेस देन जीरो, यानी कि जीरो से छोटा निकले। अब वो कैसे निकलेगा वो मैं बताऊंगा आपको, मतलब माइनस में निकलेगा बेसिकली, या f double dash x is less than zero. उसके बाद सेकंड, यदि वाई या एफ एक्स निम्निष्ठ है, अब निम्निष्ठ होगा तो इसका उल्टा हो जाएगा क्या, कि इसका डबल डिफरेंशिएशन जीरो से बड़ा होना चाहिए, जीरो से क्या होना चाहिए, बड़ा, f double dash is greater than zero. ठीक है, तो बस इन दो चीज़ों का आपको याद रखना है और इसी पे बेस्ड कुछ नहीं है, इसी पे बेस्ड आपको करने होते हैं। ठीक है क्वेश्चंस। तो आइए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं जो कि लास्ट ईयर ही आया है। तो देखिए ये क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको फलन दे दिया f x is equals to three x की पावर फोर प्लस फोर एक्स की power three minus twelve x square plus twelve, और बोल दिया इसका उच्चतम और निम्नतम मान ज्ञात करो, है ना। उसने क्या बोला, इसका उच्चतम पे और निम्नतम पे मान ज्ञात करना है। अब कैसे करना है, क्या क्या स्टेप्स आपको करने हैं, तो सबसे पहला मैं आपको बिल्कुल जैसे आपको सॉल्व करना है ना वैसे आपको सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ, तो आपको बस सॉल्व करते जाना है। ठीक है, देखो सबसे पहले आपने लिख लिया गिवन, कि आपको क्या गिवन है, तो गिवन दे रखा है, गिवन है आपके पास f x is equals to three x की power four plus four x cube minus twelve x square plus twelve. उसके बाद दोनों, दोनों का क्या कर देंगे, दोनों पक्षों का एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, क्या दोनों पक्षों का एक्स के रेस्पेक्ट में है ना, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन यानी कि डिफरेंशिएशन करने पर। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ हिंदी में ही लिखेंगे, आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, है ना। Differentiate with respect to x both side, है ना, दोनों तरफ उसका एक्स, एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने पर। अब एफ एक्स है, एफ एक्स क्या बन जाएगा अभी, एफ एक्स आपको पता है एफ एक्स हो जाता है एफ डैश एक्स, तो f dash x is equals to क्या हो जाएगा, जब थ्री एक्स की पावर फोर का करेंगे तो आपको पता है चार आगे आ जाएगा थ्री के मल्टीप्लाई में, और चार और एक्स की पावर चार माइनस वन हो जाएगा, यानी कि चार तिया बारह और एक्स की पावर थ्री प्लस तीन आगे आ जाएगा, तीन चौक बारह और एक्स की पावर टू माइनस, अब बारह दूनी चौबीस एक्स और प्लस कांस्टेंट का करते हैं तो जीरो हो जाता है, तो आपका एफ डैश एक्स आ गया। ठीक है, अब उसके बाद पुनः हम क्या करेंगे, अगेन पुनः इसका डिफरेंशियल करेंगे क्योंकि डबल डिफरेंशियल की जरूरत है हमें। तो f double dash x is equals to क्या हो जाएगा भाई, बारह तिया छत्तीस एक्स स्क्वायर और प्लस बारह दूनी चौबीस एक्स, है ना, माइनस चौबीस एक्स है तो चौबीस हो जाएगा, सिर्फ एक्स अच्छा जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया डबल डिफरेंशिएशन। अब आपको क्या करना है, है ना, आप लिखेंगे एफ एक्स के उच्चतम व निम्नतम मान हेतु। तो एक्चुअली में आपको अगर उच्चतम व निम्नतम मान, मान ज्ञात करना है तो आपको वैल्यू पता होनी चाहिए एक्स की, है ना। जब भी तो हम पुट करेंगे तो आप क्या करेंगे, आपको एक स्टेप याद रखना है क्या, कि आपको जो एफ डैश एक्स निकला था, यानी कि एक बार डिफरेंशियल निकला था, उसको जीरो के बराबर लिख के, जीरो के बराबर लिखना है और इक्वेशन बना देनी है और एक्स की वैल्यू निकाल देनी है। बस ये वाला स्टेप करना है आपको, है ना। आपने दोनों को डबल डिफरेंशियल करा, एक बार डिफरेंशियल करा, फिर डबल डिफरेंशियल करा। अब एफ डैश एक्स जो निकाला था, ये जो निकाला था, इसको जीरो के बराबर रख देना है। जब इसको जीरो के बराबर रखोगे तो क्या आएगा, twelve x cube plus twelve x square minus चौबीस एक्स और is equals to zero. अब इन सब में से देखो एक चीज़ कॉमन दिख रही है आपको, क्या, बारह एक्स, है ना, ट्वेल्व एक्स में से कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पर क्या बचेगा, x square plus x minus two is equals to zero बचेगा, ठीक है। अब देखो इसके फैक्टर कर लो आप, इसके फैक्टर करोगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स इंटू आपको दिख रहा है x square plus x minus two, तो सिंपल इसके फैक्टर आप कर सकते हो आराम से, क्या हो जाएंगे, एक्स माइनस वन और एक्स प्लस टू, ये हो जाएंगे फैक्टर इसके आराम से, है ना। जब ऐसा हो जाएगा तो इक्वल टू में जीरो, तो हम देखेंगे, देखो सबसे पहले इसको जीरो के बराबर रखो, इसको जीरो के बराबर रखो, इसको जीरो के बराबर रखो, तो बारह एक्स बराबर जीरो रखेंगे, है ना, twelve x is equals to zero रखेंगे तो क्या हो जाएगा, x is equals to zero, एक value, x minus one is equals to zero रखोगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी, x is equals to one हो जाएगा। और x plus two is equals to zero रखोगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस टू आ जाएगी, ठीक है। तो एक्स की कितनी वैल्यू आ गई, तीन वैल्यू आ गई। अब इन तीनों वैल्यू पर हमें क्या करना है, इन तीनों वैल्यू पर निम्नतम और उच्चतम मान निकालना है। लेकिन उससे पहले हम चेक करेंगे, उससे पहले क्या चेक करेंगे, जो मैंने आपको पीछे बताया था, है ना। अभी अब मैंने आपको पीछे बताया था ये कि यदि एफ एक्स उच्चिष्ट है तब डबल डिफरेंशिएशन में डबल डिफरेंशिएशन देखेंगे जीरो से छोटा या बड़ा है। उसके बाद अगर निम्निष्ठ होगा तो हम क्या करेंगे कि उसको डबल डिफरेंशिएशन को जीरो से बड़ा मानेंगे, मतलब देखेंगे। तो आइए समझते हैं कि हमें करना क्या है। आपने इतना समझ लिया, एक्स की वैल्यू निकाल ली। इसके बाद देखो ध्यान से, बहुत ही ज़्यादा ईजी है, कुछ नहीं करना। अब देखा एक्स की वैल्यू कितनी निकली थी, एक्स की वैल्यू जीरो वन माइनस टू, मैं यहाँ लिख देता हूँ एक्स की वैल्यू कितनी थी, जीरो वन और माइनस टू, ये निकली थी तीन वैल्यूज। तो हमें क्या करना है, तीनों पर चेक करना है सबसे पहले। देखो जो डबल डिफरेंशिएशन है ना, क्योंकि वही हमारे काम का है, डबल डिफरेंशिएशन में सबसे पहले वैल्यूज रख दो, माइनस टू को रख देते हैं सबसे पहले। तो डबल डिफरेंशिएशन क्या था हमारा, ये रहा छत्तीस एक्स स्क्वायर, है ना, प्लस चौबीस एक्स माइनस चौबीस, इसको लिख देता हूँ पहले, छत्तीस एक्स स्क्वायर प्लस चौबीस एक्स और माइनस चौबीस, इसको लिख दिया। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले माइनस टू को पुट कर देना है, तो माइनस टू को पुट कर देते हैं। तो एफ डबल डैश और माइनस टू, एक्स की जगह पे क्या करना है, माइनस टू। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, छत्तीस माइनस टू का स्क्वायर प्लस चौबीस माइनस टू और माइनस चौबीस, है ना। तो छत्तीस देखो माइनस टू का स्क्वायर है प्लस का फोर हो जाएगा, तो थर्टी सिक्स इंटू में फोर प्लस देखो ये माइनस चौ माइनस का अड़तालीस हो जाएगा, माइनस का अड़तालीस और माइनस का चौबीस हो जाएगा। क्लियर है मेरी बात? अब आप ध्यान से देखिएगा, छत्तीस चौका चार छः चौबीस, चार दो हासिल चार तीन बारह और दो चौदह, एक सौ चवालीस, और यहाँ पर देखो माइनस का साइन लग जाएगा क्योंकि माइनस है, माइनस का अड़तालीस और चौबीस कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा, बहत्तर। अब इसकी वैल्यू कितनी आ गई, सेवेंटी टू आ गई, कितनी आ गई, सेवेंटी टू। अब ध्यान से देखो, हमने एफ डबल डैश एक्स देखा, अब एफ डबल डैश एक्स, तो ये बहत्तर क्या है, जीरो से बड़ा है छोटा है, ये जीरो से बड़ा है। तो हमने देखा था जब जीरो से बड़ा होगा फलन, जब जीरो से हमारा डबल डिफरेंशिएशन जीरो से बड़ा होगा, भाई डबल डिफरेंशिएशन हमने देखा, उसमें वैल्यू रखी, हमने देखा जीरो से बड़ा है, तो ये क्या है, nimnist है। क्या है ये बेटा, nimnist है या फिर निम्नतम है, ठीक है, या फिर निम्नतम है। तो हम लिख सकते हैं आराम से क्या कि इसलिए x is equals to minus two पर फलन nimnist है या निम्नतम है, निम्नतम है, निम्नतम है। क्लियर है मेरी बात? अब क्या करना है, जब आपने निम्नतम देख लिया ना, अब x is equals to minus two पर इसका फलन का निम्नतम मान निकाल दो। ये तो निम्नतम हमने सिद्ध कर दिया कि ये निम्नतम है x is equals to minus two पर। अब मान निकालने के लिए क्या करेंगे, जो मेन फलन था हमारा यहाँ पर माइनस टू पुट कर दो, तो आपका निम्नतम मान निकल के आ जाएगा। तो आइए माइनस टू पुट कर देते हैं। तो देखो जब माइनस टू पुट करोगे तो क्या हो जाएगा, जब माइनस टू पुट करेंगे एफ माइनस टू, तो देखो ऊपर क्या, उधर क्या था, थ्री एक्स की पावर फोर था, थ्री एक्स की पावर फोर, जब थ्री एक्स की पावर फोर है तो थ्री इंटू माइनस टू की पावर फोर, उसके बाद है प्लस फोर एक्स क्यूब, तो माइनस टू क्यूब हो जाएगा, है ना। उसके बाद है माइनस बारह एक्स स्क्वायर, मतलब माइनस टू के स्क्वायर हो जाएगा, है ना। उसके बाद है प्लस में बारह, ठीक है। इसको सॉल्व कर देते हैं ईजिली, आराम से सॉल्व कर सकते हो आप इसे। देखो माइनस टू की पावर फोर कितना हो जाएगा भाई, टू की पावर फोर कितना होता है, दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, और सोलह तिया अड़तालीस हो जाएगा, ये हो गया अड़तालीस। उसके बाद माइनस, देखो दो की पावर तीन कितना हो जाएगा, माइनस का आठ हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस। यहाँ पर ये दो दूनी चार हो जाएगा प्लस का, और बारह चौक अड़तालीस, माइनस का अड़तालीस और प्लस में बारह। देखो अड़तालीस से अड़तालीस कैंसिल हो गया, और माइनस बत्तीस से बारह गया तो कितना बचा, माइनस का बीस। तो पहला निम्नतम मान ये निकल के आ गया, है ना, पहला निम्नतम मान ये निकल के आ गया, निम्नतम मान पहला ये निकल के आ गया माइनस बीस। अब आइए नेक्स्ट करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट किस पे देखेंगे हम, हम माइनस टू पे देख लिया, अब किस पे देखेंगे, वन पे देखेंगे। अब वन पे रख दो भाई, एफ डबल डैश एक्स में एफ डबल डैश वन रख दो। जब वन रखोगे तो देखो ध्यान से देखो, इसमें वन रखो तो ये क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा, थर्टी सिक्स और प्लस चौबीस हो जाएगा और माइनस चौबीस हो जाएगा। देखा कितना ईजी था, चौबीस से चौबीस कैंसिल हो गया, क्या आ गया छत्तीस, और छत्तीस जीरो से बड़ा है या नहीं है, छत्तीस जीरो से बड़ा है तो हम कह सकते हैं एक्स बराबर वन पर भी क्या है, एक्स बराबर वन पर जो फलन है वो क्या है, निम्नतम है, क्या है बेटा, निम्नतम है। क्लियर हो गई मेरी बात। अब जब निम्नतम है तो x बराबर वन पर वैल्यू निकाल लो, है ना। जो एफ एक्स था उसमें एफ वन रख दो, तो एफ एक्स में वन रख देंगे। जब एफ एक्स में वन रख देंगे तो माइनस, ये देखो थ्री एक्स की पावर फोर यानी कि थ्री हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व हो जाएगा और प्लस का ट्वेल्व हो जाएगा। भाई वन रख देंगे तो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं उस पर। तो क्या हो जाएगा, three plus four minus twelve और प्लस ट्वेल्व। अब ध्यान से देखो, इससे ये कैंसिल हो गया, चार और तीन कितना हो गया, सात। तो एक वैल्यू क्या निकल के आ गई, ये आ गई, ये निम्नतम मान एक और निकल के आ गया, निम्नतम मान पहला निकला था माइनस बीस और ये एक और निकल गया सात, ठीक है। अब आइए किस पे चेक करते हैं, देखो वन पे चेक कर दिया, अब किस पे रह गया, जीरो रह गया। अब जीरो पे चेक कर देते हैं फटाफट से। देखो जब जीरो पे चेक करोगे एफ डबल डैश एक्स को, एफ डबल डैश एक्स की जगह पे जीरो पुट करोगे, जब आप जीरो पुट करोगे तो समझो जरा, यहाँ पर एफ डबल डैश एक्स है तो यहाँ जीरो करोगे जीरो हो जाएगा, यहाँ जीरो करोगे ये जीरो हो जाएगा, क्या बचेगा, माइनस चौबीस बचेगा कि नहीं बचेगा। तो ये क्या बचने वाला है, माइनस चौबीस, माइनस चौबीस। अब आई मेरी बात समझ में कि माइनस चौबीस जीरो से बड़ा है छोटा है, जीरो से छोटा होता है तो जीरो बड़ा हो जाएगा, और जब जीरो बड़ा हो गया, जब जीरो बड़ा हो गया तो ये उच्चिष्ट होता है कि नहीं होता है, उच्चिष्ट मतलब उच्चतम होता है, ठीक है। क्लियर है मेरी बात। तो ये क्या हो गया, माइनस चौबीस is less than zero. जब ये जीरो है तो हम कह सकते हैं एक्स बराबर जीरो पर फलन क्या है, उच्च, उच्चतम है या उच्चिष्ट है, है ना। उच्चिष्ट लिख दो या उच्चतम लिख दो, एक ही बात है, उच्चतम। बस क्वेश्चन में जो बोला है उसको वही लिख दो, वही वर्ड यूज कर दो। अब x बराबर जीरो पर क्या निकाल दो, वैल्यू निकाल दो जो एफ एक्स पे निकाली थी हमने, एफ जीरो पे निकाल दो। अब जीरो पे ध्यान से देखो, ये जीरो, ये जीरो, ये माइनस का, ये भी जीरो और ये प्लस का बारह, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, बारह, है ना। क्या आ जाएगा आंसर, बारह। तो ये क्या हो गया, उच्चतम मान हो गया, उच्चतम मान कितना हो गया, बारह हो गया उच्चतम मान, ठीक है। ध्यान से देखो भाई, उच्चतम मान ही तो है, एक मान निकला माइनस बीस, एक मान निकला सात, एक मान निकला हमारा सात, तो ये दोनों निम्नतम मान है, और उच्चतम कौन सा हो गया, बारह हो गया। तो देखा उच्चतम मान क्या निकल गया, बारह निकल गया। तो इस तरीके से हम इन क्वेश्चंस को बहुत ही ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। आइए एक और एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चंस को देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतराल बड़ा ब्रैकेट है जीरो कॉमा थ्री पर थ्री एक्स की power four minus eight x की power three plus twelve x x square minus अड़तालीस एक्स और प्लस पच्चीस, इसके उच्चतम मान और निम्नतम मान, उच्चतम मान और निम्नतम मान ज्ञात करो। और जी ये क्वेश्चन मैं क्यों करा रहा हूँ, क्योंकि ये 2022 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एफ जी सेट में आया था, है ना। सबसे ज़्यादा इजी क्वेश्चन और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखा भाई, इतने इजी इजी क्वेश्चन आते हैं जो आराम से आपको चार पाँच नंबर आराम से दिला देंगे, ठीक है। तो आइए इसको समझते हैं। सबसे पहला आपका काम, मैंने आपको क्या बताया था, सबसे पहला आपका काम क्या हो जाएगा, इसको वाई मान लो, है ना। तो इसको क्या मान लेना, वाई। देखो यही मान लेते हैं, है ना, यही मान लेते हैं वाई बराबर। अब जब वाई बराबर मान लिया तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले पहला एक बार डिफरेंशिएशन करना है, फिर दो बार डिफरेंशिएशन करना है। फिर जो पहला डिफरेंशिएशन होगा एफ डैश एक्स यानी कि D Y upon D x, उसको जीरो के बराबर रख देना है, ठीक है। तो सबसे पहले D Y upon D x निकालते हैं, तो D Y upon D x, देखो आप आराम से निकाल लेंगे बोलते बोलते, चार तिया बारह, एक्स की पावर थ्री माइनस आठ तिया चौबीस एक्स की पावर टू, ठीक है, प्लस बारह दूनी चौबीस और क्या हो जाएगा एक्स माइनस अड़तालीस एक्स का अड़तालीस हो गया बस डिफरेंशिएशन। एक बार और डिफरेंशिएशन कर दो, क्या हो जाएगा d square y upon d x square, double differentiation, बारह चौबीस बारह तिया छत्तीस एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस दूनी अड़तालीस एक्स प्लस चौबीस एक्स का चौबीस हो गया, ठीक है। क्लियर है मेरी बात? देखा इतनी इजी तरीके से हमने कर लिया। अब क्या करना है, y के उच्च, उच्च, उच्चतम और निम्नतम मान के लिए, y के उच्चतम व निम्नतम मान के लिए क्या करेंगे, y के उच्चतम और निम्नतम मान के लिए मैंने आपको बताया था क्या, d y upon d x किसके बराबर रखेंगे, जीरो के। किसके बराबर रखेंगे, d y upon d x बराबर जीरो, तो रख देते हैं भाई। ये d y upon d x निकला है हमारा, है ना, इसको जीरो के बराबर रख देंगे और एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखो एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं फटाफट से। तो d y upon d x क्या है हमारा, ट्वेल्व एक्स क्यूब माइनस चौबीस एक्स स्क्वायर प्लस चौबीस एक्स और माइनस अड़तालीस, इसको जीरो के बराबर रख दिया, है ना। अब सबसे पहली बात तो इसमें ये देखो कि इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, इसमें से कॉमन आ रहा है बारह, देखो सब में से बारह कॉमन आ रहा है, तो क्या बचेगा, बारह कॉमन लेके हम जीरो के पास भेज देंगे तो खत्म हो जाएगा। देखो इसमें से एक्स क्यूब बचा, माइनस बारह दूनी चौबीस एक्स स्क्वायर बचा, प्लस यहाँ पे दो बचा एक्स और माइनस यहाँ पे बारह चौबीस बारह तेईस छत्तीस बारह चौक अड़तालीस, ये बचा हमारे पास इक्वल टू में जीरो। अब ध्यान से समझो, इसके फैक्टर कर लेते हैं। देखो इस, इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है, क्या बचेगा एक्स माइनस टू प्लस इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, इसमें से टू कॉमन आ रहा है, क्या बचेगा एक्स माइनस टू। देखा हो गए फैक्टर, इजीली फैक्टर हो गए। अब देखो इस, इस टर्म में से और इस टर्म में से क्या कॉमन है, एक्स माइनस टू कॉमन ले लो, एक्स माइनस टू, क्या बचा एक्स स्क्वायर और plus two equal to zero. तो देखो एक बार ये टर्म जीरो के बराबर, एक बार ये टर्म जीरो के बराबर, x minus two is equals to zero, तो एक्स बराबर कितना हो गया दो, एक तो ये आ गया। अब एक्स स्क्वायर प्लस टू, देखो ये वैल्यू नहीं निकल के आई, x square plus two equal to zero रखोगे तो क्या आ जाएगा, एक्स इज इक्वल्स टू, मतलब x square is equals to minus two, और इसके बाद तो हम कर ही नहीं सकते, हमारा अगर हटाएंगे तो अंडर रूट माइनस टू पे आ ही नहीं सकता, तो ये पॉसिबल नहीं होगा, है ना। तो हमारे लिए एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी। हमने स्टेप कर लिया, x is equals to two निकाल दिया। अब इसके बाद क्या करना होता है, x is equals to two पर हम देखेंगे और डबल डिफरेंशिएशन में पुट कर देंगे, x is equals to two पर d square y upon d x square, है ना, ऐसे लिख देंगे x is equals to two पर। तो क्या हो जाएगा, देखो क्या था, छत्तीस एक्स स्क्वायर माइनस अड़तालीस एक्स प्लस चौबीस, तो देखो छत्तीस इंटू एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर यानी कि चार, ठीक है, उसके बाद में माइनस अड़तालीस एक्स, अड़तालीस गुणा में दो, ठीक है, उसके बाद प्लस में चौबीस, इसे सॉल्व कर देते हैं। देखो चार छिक चौबीस, चार एक सौ चवालीस आ जाएगा, माइनस अड़तालीस दूनी कितना हो जाएगा भाई, छियानवे हो जाएगा, और प्लस में चौबीस हो जाएगा। इसको सॉल्व कर देते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखो एक सौ चवालीस और बीस, एक सौ चौंसठ और चार, एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ में से छियानवे भेजने हैं हमें, एक सौ अड़सठ में से यानी कि आठ में से छः गए दो और सात, ठीक है, तो बहत्तर आ गया। अब बहत्तर देखो, d square y upon d x square देखा, और बहत्तर किससे है, जीरो से बड़ा है। जब जीरो से बड़ा है तो मैंने आपको क्या बताया था, अगर जीरो से बड़ा हो तो ये निम्निष्ठ होगा, क्या होगा, निम्निष्ठ, तो ये निम्नतम मान निकल के आएगा। तो x बराबर टू पर निम्नतम मान है ना, x बराबर टू पर निम्नतम मान, ये निम्नतम है तो x बराबर टू पर निम्नतम मान है। अब x बराबर टू पर भी निम्नतम मान है तो हम नेक्स्ट देख लेंगे। हमें उसने बोला था इंटरवल, देखो ये इंटरवल बोले थे उसने, देखो अंतराल जीरो थ्री पर ये के उच्चतम और निम्नतम मान ज्ञात करो। तो जीरो थ्री का मतलब क्या होता है, ये बड़ा ब्रैकेट, ध्यान से समझो, अगर बड़ा ब्रैकेट है जीरो और थ्री, तो इस बड़ा ब्रैकेट है तो ये कह रहा है कि वो जीरो को भी लो, थ्री को भी लो और इसके बीच जो आ रहा है उसको भी लो, ऐसे करके करना होता है। लेकिन हमने देखा एक्स बराबर दो पर तो न्यूनतम है, तो हम दो लेंगे, जीरो ले लेंगे और थ्री ले लेंगे, है ना, इन तीनों पे निकाल दो। तो सबसे पहले और किसमें वैल्यू रखेंगे, फंक्शन एफ एक्स पर, है ना, ये जो वैल्यू थी हमारी ये वाली, ये जो वाई वाली वैल्यू थी इसमें रख देंगे हम, ठीक है। तो देखो सबसे पहले एक्स बराबर जीरो पर, एक्स बराबर जीरो पर, एक्स बराबर जीरो पर रखेंगे, वाई बराबर देखो क्या हो जाएगा, वाई बराबर जीरो हो जाएगा, जितने भी एक्स वाले हैं एक दो तीन चार, ये सब जीरो हो जाएंगे, ये सब जीरो हो जाएंगे, प्लस क्या बचेगा, पच्चीस बचेगा। तो सबसे वैल्यू, सबसे बड़ी वैल्यू क्या आ गई, पच्चीस आ गई, तो ये क्या हो गई, उच्च उच्चतम वैल्यू हो गई, ये उच्चतम मान हो गया, है ना, उच्चतम मान हो गया। अब एक्स बराबर दो पर देख लो, एक्स बराबर दो पर निम्नतम था हमारा, तो एक्स बराबर दो पर देखो y is equals to क्या हो जाएगा, y is equals to three x की पावर फोर, है ना, तो थ्री एक्स की पावर फोर, थ्री इंटू दो की टू की पावर फोर, थ्री इंटू टू की पावर फोर कितना हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस माइनस उसके बाद एट एक्स क्यूब, दो का क्यूब कितना होता है आठ, आठ आठ चौंसठ, उसके बाद में प्लस, उसके बाद में कितना है अड़, ये बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस हो गया, उसके बाद में माइनस अड़तालीस, अड़तालीस दूनी माइनस का कितना हो जाएगा छियानवे हो जाएगा, और प्लस में पच्चीस दे रखा है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो माइनस का आपको थर्टी नाइन मिलेगा। और last x is equals to three पर निकालना है, x is equals to three पर निकालोगे ना आप, इतना तो कर सकते हो, y is equals to ये कितना आएगा दो सौ तैंतालीस माइनस दो सौ सोलह प्लस एक सौ आठ माइनस एक सौ चवालीस और प्लस में पच्चीस। ये जब सॉल्व करोगे तो माइनस का सोलह निकल के आएगा, तो आपका जो उच्चतम मान हो गया वो पच्चीस हो गया और निम्नतम मान कितना हो गया माइनस का उनतालीस हो गया। तो ऐसे करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपको मेरे जो कंसेप्ट्स मैंने आपको बताए हैं वो समझ में आ गए हों, ठीक है। ऐसी ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर कोई इसका लाभ उठा पाए, ठीक है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन मैं कराऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, वो ऐसा क्वेश्चन कराऊंगा जो हर साल आता है। देखो दिखा देता हूँ ताकि चैनल आप बने रहें चैनल पर। ये रहा एक्स की पावर एक्स का निम्निष्ठ मान ज्ञात करो, 2020, 22 और ये हर साल आता है, है ना। तो इसका निम्निष्ठ मान ज्ञात करने के लिए बहुत जल्दी वीडियो आएगी और आप चैनल पर बने रहिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Good bye guys.